आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। मैं राजकमल Technical Funda Ray पे आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम जो डिस्कशन करने वाले हैं वो surface टेक्सचर एंड मेजरमेंट। ये जो टॉपिक है फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आईटीआई एंड डिप्लोमा वाले को। आईटीआई जो Fitter ट्रेड करते हैं, machinist and Turner, I mean जो मैकेनिकल रिलेटेड जितना सारे ट्रेड है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये क्वेश्चन इसमें से हर एक एग्जाम में एक से दो मार्क्स आता है। देखिए फ्रेंड्स, तो जो अब ड्राइंग आप देख रहे हो फ्रेंड्स, ये क्या है, एक पार्ट है और इसमें क्या किया है ना, एक मशीनिंग किया हुआ है इसके surface को फ्रेंड्स, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे मिलिंग मशीन ने मिलिंग किया हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। अभी क्या जो जॉब के surface ऊपर देखिए, ये जो जॉब है ये एक रेक्टेंगुलर सॉलिड पीस आप देख रहे हो, जो क्यूबॉइड पीस है, तो इसके ऊपर ये जो लाइन लाइन कट देख रहे हो, माने ये टूल्स का कट, मतलब टूल्स का मार्क है। जो टूल इसके ऊपर कटिंग करके गए हैं उस टूल का कट मार्क है। तो आप अगर एक कोई भी जॉब को मशीनिंग होने के बाद उसके ऊपर से अगर आप टच करोगे, हाथ टच करोगे जस्ट, तो आपको लगेगा कुछ, हाँ surface में कुछ तो टच हो रहा है जो कि रफनेस जैसा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप सिंपल सी ये भी बोल सकते हो जो surface का जो रफनेस है वो कैसे होता है। तो कोई मान लीजिए जो रफनेस क्या होता है ना, कोई भी जॉब का surface के ऊपर कुछ स्मूथनेस होता है और कुछ रफनेस भी होता है। अगर आपको स्मूथ लगेगा तो भी आपको एक सेंस होगा हाथ टच करने के बाद, और रफनेस रहेगा तो भी टच करने के बाद एक सेंस फील होगा, हाँ यहाँ पे रफनेस ज्यादा है। तो देखिए स्मूथ करके तो कोई चीज नहीं है, surface को रफनेस ही बोलते हैं हम। surface मतलब क्या है, जो भी अपर लेयर होता है, कोई भी बॉडी का, माने कोई भी बॉडी है उसका अपर मोस्ट लेयर जो भी है विजिबिलिटी हो रहा है, हम जो देख रहे हैं, या तो कोई भी बॉडी का जो अपर लेयर होता है, अपर मोस्ट लेयर, उसको हम surface कहेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो surface, तो मैंने यहाँ पे कहा surface टेक्सचर एंड मेजरमेंट जो है, surface टेक्सचर क्या है फ्रेंड्स, मशीनिंग होने के बाद, ये दो मशीनिंग होने के बाद इसके ऊपर जो टेक्सचर क्रिएट हुआ है, एक कट मार्क क्रिएट हुआ है, ये surface टेक्सचर है और उसको हम कैसे मेजरमेंट करेंगे, ठीक है फ्रेंड, ये सब हम देख लेंगे। और ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्योंकि मैं चाहता हूँ आप लोगों को एग्जाम आप आसानी से क्लियर कर पाए फ्रेंड्स, ठीक है। ये मोस्ट आईटीआई के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्लास फ्रेंड्स। तो देखिए surface टेक्सचर और मेजरमेंट क्या हम डेफिनेशन देख लेते हैं। Surface texture when parts in होगा friends, in when parts are made by either by machining or by hand process, the movement of the cutting tool leaves certain line or pattern on the work surface. This is called the surface texture. Friend अभी मैंने बताया जो कि एक पार्ट्स को लिया है हमने और उसको मशीनिंग किया, या तो उसको क्या किया फ्रेंड्स, हैंड प्रोसेस किया, लाइक हमारे फाइलिंग है, स्क्रैपर है, ठीक है। तो आप मोस्टली फाइलिंग मान लीजिए, मानिए कोई भी पार्ट से या तो कोई भी जॉब आपने लिया उसके ऊपर आपने फाइलिंग किया, या तो कोई भी जॉब लिया उसके आपने क्या किया, कटिंग किया, मैंने हेक्सा कटिंग आपने किया, तो मशीनिंग किया। मशीनिंग मतलब हेक्सा मशीनिंग भी है, लेद मशीन है, ठीक है। surface ग्राइंडिंग जैसे ग्राइंडर जो मशीन है वो भी surface को स्मूथ करते हैं, तो वो मशीन, ये सब मशीन में आप मानो कोई भी प्रोसेस किया कोई भी जॉब को, तो उसके ऊपर का एक जो आपका कटिंग टूल का जो मूवमेंट होता है, ठीक है, कटिंग टूल मूवमेंट होने के बाद जो एक लाइन क्रिएट होता है और उसको लाइन और पैटर्न जो हम बोलते हैं लाइन और पैटर्न, ठीक है, ऑन द और surface, surface के ऊपर जो पैटर्न क्रिएट होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, surface टेक्सचर फ्रेंड्स, ठीक है। तो surface टेक्सचर मोस्टली दो टाइप्स का होता है, एक प्राइमरी टेक्सचर और एक है सेकेंडरी टेक्सचर फ्रेंड। तो देख लेते हैं दोनों क्या है। तो देखिए यहाँ पे जो प्राइमरी टेक्सचर है उसको हम रफनेस बोल सकते हैं और जो सेकेंडरी टेक्सचर है उसको हम वेवीनेस बोल सकते हैं। यहाँ पे वेवीनेस, वेव क्रिएट होता है फ्रेंड, ठीक है, मैं दिखाऊँगा अभी। तो क्या देख लेते हैं रफनेस क्या है, जो irregularities in the texture result from the inherent action of the production process. मानी कोई भी प्रोडक्शन हम कर रहे हैं, कोई भी जॉब बना रहे हैं, तो जो इनहेरेंट एक्शन होता है कटिंग टूल्स का, जो उस कटिंग टूल के द्वारा जो इरेगुलरिटीज क्रिएट होता है या तो जो लाइन क्रिएट होता है, जो ज्यादा लाइन मतलब जो कट कट क्रिएट होता है उसको हम बोलेंगे रफनेस। वेवीनेस क्या होगा friends, component of surface texture upon which roughness is superimpose, मतलब रफनेस क्या होगा, ऊपर जाएगा और नीचे आएगा। मैं आपको इसका ड्राइंग दिखा रहा हूँ तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आप जो ड्राइंग देख रहे हो फ्रेंड्स, ये ऑलरेडी क्या हुआ है ना, इसके ऊपर से जॉब कटिंग हो, मतलब कोई भी एक टूल आया जॉब के ऊपर कुछ कटिंग करके चला गया, ठीक है। तो ये देखिए कुछ पैटर्न क्रिएट हो गया। तो जो पैटर्न है वो तो हम surface टेक्सचर बोलेंगे, ठीक है। और जो उसका जो प्राइमरी टेक्सचर क्या है, जो जो इरेगुलरिटीज है उसके ऊपर, surface के ऊपर जो इरेगुलर है, ये तो कोई रेगुलर नहीं है ना, रेगुलर फॉर्म नहीं है, इरेगुलर फॉर्म देखिए ये छोटा बड़ा ये इरेगुलर फॉर्म है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, क्या कहेंगे इसको, प्राइमरी टेक्सचर या तो रफनेस कहेंगे। वेवीनेस क्या है, जो सुपरइम्पोज हुआ है, जो मतलब ऊपर ऊपर आया है। देखिए फ्रेंड, ये देखिए यहाँ पे जो कट कट साइड व्यू से हम देख रहे हैं यहाँ से, इस व्यू से, तो देखिए ये कुछ वेब जैसा क्रिएट हुआ है यहाँ पे, ठीक है। और टोटल देखिए ये ऊपर से नीचे का जो डिस्टेंस है उसको हम बोलेंगे रफनेस या तो प्राइमरी टेक्सचर फ्रेंड, ठीक है, जो रफनेस है। और वेवीनेस का है जो ऊपर ऊपर ऐसे वेब जैसा क्रिएट है, वेब सबको पता होगा ना, तो जो वेब जैसे क्रिएट है उसको हम क्या कहेंगे ना फ्रेंड, वेवीनेस, ठीक है। तो वेवीनेस को जस्ट हम उसको मेजरमेंट करेंगे एक आर ए वैल्यू से, मैं बताता हूँ फ्रेंड्स अभी। तो यहाँ पे एक देखिए फ्रेंड्स दूसरा ड्राइंग है फ्रेंड्स, यहाँ पे मान लीजिए, देखिए ये मान लीजिए ये हमारा सिलेंडर है, जो गाड़ी का इंजन का सिलेंडर है फ्रेंड्स। इस सिलेंडर का बाहर सेक्शन है, ये अंदर का सेक्शन है जिसको हम बोर बोल सकते हैं। और बोर के अंदर क्या होता है हमारा, ये पिस्टन क्या होता है, अप डाउन अप डाउन करते हैं, जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन बोलते हैं, ठीक है। तो जब पिस्टन जब बोर में रेसिप्रोकेटिंग मोशन में होता है तो साइड में क्या होता है, फ्रिक्शन होता है इस वॉल के साथ साथ, ये जो दो रिंग रहता है, दो तीन रिंग रहता है फ्रेंड्स, वो क्या होता है, फ्रिक्शन होता है ये रिंग, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए ये फ्रिक्शन हो रहा है, तो अगर यहाँ पे हीट प्रोड्यूस होगा फ्रेंड साइड में, ठीक है, वॉल में, ये साइड में और ये साइड में वॉल में हीट प्रोड्यूस होगा। तो यहाँ पे अगर थोड़ा सा मान लीजिए हीट को कम करने के लिए यहाँ पे क्या चाहिए ना, थोड़ा सा लुब्रिकेशन चाहिए हल्का सा अंदर, तो क्या हीट को वहाँ पे कंट्रोलाइज करेगा फ्रेंड, ठीक है। तो यहाँ पे हीट को कंट्रोलाइज करने के लिए ऑयल चाहिए। ऑयल अगर पूरा यहाँ पे surface अगर पूरा रफनेस जीरो हो जाएगा ना, तो यहाँ पे फ्रेंड्स ऑयल रुक नहीं पाएगा और वो हीट जनरेट ज्यादा होगा। तो यहाँ पे क्या, यहाँ पे हमारा ऑयल को पॉकेट्स करने के लिए, देखो पॉकेट फॉर ऑयल, ठीक है, ऐसा अगर फुल जूम करेंगे तो ऐसा दिखेगा, हल्का हल्का यहाँ पे दिखेगा, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पे अंदर ऑयल रहता है, जो कि surface को रफनेस चाहिए वहाँ पे, वो जो वॉल होता है वहाँ पे रफनेस चाहिए, तो इस इसका अंदर क्या होगा, ऑयल रहेगा, तो हमारे क्या वो लुब्रिकेशन करेगा, जो करेगा, जो कि हमारा वहाँ पे हीट थोड़ा कम होगा, मतलब हीट तो होगा पर वो लोकलाइज होकर रह जाएगा, ज़्यादा हीट जनरेट नहीं होगा। और ज़्यादा हीट हो जाएगा तो क्या होगा, पिस्टन में भी डैमेज हो सकता है, या तो आ, कुछ इंजन का साउंड पॉइंट चेंज हो सकता है, वो बात की बात है। तो हमारा यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या surface का जो टेक्सचर वहाँ पे है वो रफनेस थोड़ा होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि यहाँ पे फ्रिक्शन को कम करना है फ्रेंड। जैसे कि लाइक मान लीजिए आप साइकिल चला रहे हो तो साइकिल का टायर आप देखें ना, उसमें बहुत सारे बीट होता है, या तो बाइक का टायर देखो, गाड़ी का टायर, उसमें क्या होता है बीट होता है, तो वो क्या होता है उसका रफनेस ज़्यादा होता है। तो क्यों रफनेस को ज़्यादा करते हैं ना, हमारे फ्रिक्शन को ज़्यादा मतलब बढ़ाने के लिए, ठीक है। फ्रिक्शन एक अलग चैप्टर है, वो मैं बताऊंगा फ्रेंड्स क्या होता है फ्रिक्शन। फिर देख लेते हैं फ्रेंड का R A values. R A values क्या होता है, जो रफनेस को हम कैलकुलेशन करते हैं उसको आर ए वैल्यू लेते हैं। तो कैसे लेते हैं, देखिए, expressing the surface texture quality. Surface texture का जो क्वालिटी है उसको हम न्यूमेरिकली उसको मेजर तो करना पड़ेगा ना, तो मेजर तो हम कैसे करेंगे, कोई भी हमारा एक डिजिट चाहिए, मैं बताया था यूनिट चैप्टर में एक डिजिट चाहिए और उसके साथ साथ हमारा यूनिट चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है। तो हम उसको न्यूमेरिकली उसको क्या करेंगे, एक्सप्रेसिंग करेंगे आर वैल्यू को, जो मेजरमेंट करेंगे surface टेक्सचर को बाय यूजिंग आर ए वैल्यू, ठीक है। तो आर ए वैल्यू का दूसरा नाम पे क्या बोल सकते हैं, सी एल, जो सेंटर लाइन एवरेज। तो सेंटर लाइन एवरेज का मैं अभी बताऊंगा फ्रेंड्स ड्राइंग में, ठीक है। R A value is expressed in terms of micrometer like zero point zero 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 one है और metre. This is also can be indicated in the represent sorry cross bending roughness grade number ranging from N to N twelve. ये एन टू एन ट्वेल्व क्या है, इसका क्रॉस बेंडिंग रफनेस ग्रेड है फ्रेंड, ठीक है। रफनेस जो ग्रेड होता है ना, ग्रेड, तो देख लेंगे हम एन में कितना ग्रेड है, वो ग्रेड इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है। देखो कोई भी जॉब हम बनाएंगे तो उसमें क्या हंड्रेड परसेंट तो वो रफनेस कम नहीं होगा, कुछ ना कुछ रफनेस रहेगा। तो हमारा कौन सा ग्रेड में हम कौन से जॉब को एक्सेप्टेबल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कोई बियरिंग बनाएंगे तो उसमें बहुत रफनेस कम होना चाहिए, ठीक है। तो हमारा जॉब वाइज अलग अलग कैटेगराइज वाइज किया है, जो हमारा कौन से जॉब में कौन से पार्ट में या तो कौन से कंपोनेंट में हमारा अलग अलग surface का जो ग्रेडनेस दिया होगा। तो वो जो ग्रेडनेस है हमारे कैटेगराइज किया है, रेंजिंग है वो N to N twelve, N N है N one, N two, N three, N four, N five करके एन ट्वेल्व जो है फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं surface texture measuring instrument. Surface texture को हम कैसे मेजर करेंगे, एक दो हम मेजरमेंट कर सकते हैं इंस्ट्रूमेंट है, एक है मैकेनिकल surface इंडिकेटर और एक है इलेक्ट्रॉनिक surface इंडिकेटर। तो इलेक्ट्रॉनिक surface इंडिकेटर तो फ्रेंड्स अभी जो टेक्नोलॉजी बहुत हाई हो गया है, तो अभी इलेक्ट्रॉनिक्स ही मोस्टली हमारा यूज होता है, और मैकेनिकल surface इंडिकेटर मैनुअली आपको वैल्यू को रीड करना पड़ेगा फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक ड्राइंग है, यहाँ पे नीचे ऊपर एक पार्ट है, नीचे एक पार्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप एग्जाम्पल मान लीजिए ये जो नीचे पार्ट ऊपर पार्ट, ये फ्रिक्शन के वजह से, मतलब फ्रिक्शन के लिए यहाँ पे एग्जांपल दिया है फ्रेंड्स। मैंने दो पार्ट, दो स्लाइडिंग surface है, ये एक surface है, ऊपर एक surface है, दो स्लाइडिंग surface और एक के ऊपर एक रखा हुआ है इनिशियली फर्स्ट स्टेज में मानिए। तो मानिए ये, ये surface ऐसा मतलब स्लाइडिंग होता है हमेशा कुछ काम के लिए, मतलब मानिए ये स्लाइडिंग होता है कोई भी एक मशीन में, ठीक है। तो यहाँ पे बीच में क्या करें, ये जो देख रहे हैं आप ऊपर ऊपर है, ये जो ये हाई स्पॉट्स है, तो धीरे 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 क्या होता है, मशीन चलता है तो धीरे धीरे जो दो कंपोनेंट के बीच में जो स्लाइडिंग का surface है वो धीरे धीरे क्या होता है, ये हाई स्पॉट धीरे धीरे गायब हो जाता है, मतलब खत्म हो जाता है। तो धीरे धीरे जब खत्म होता है तब हम क्या बोलते हैं, इसका surface टेक्सचर का जो क्वालिटी है वो खराब हो गया फ्रेंड्स, ठीक है। जैसे कि मानिए आप कोई भी बियरिंग देखिए, मतलब बियरिंग बहुत दिन के बाद बियरिंग क्या होता है, खराब हो जाता है। बॉल बेयरिंग मान लीजिए, बुश बेयरिंग मान लीजिए, खराब हो जाता है। क्यों खराब हो जाता है? क्योंकि बियरिंग के इनिशियली उसमें क्या होता है, स्पॉट जो होता है हाई रहता है। धीरे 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 वो बियरिंग घूमते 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 क्या हो जाता है फ्रेंड्स, उसका स्पॉट्स गायब हो जाता है या तो वेयर आउट हो जाता है और वो बियरिंग क्या हो जाता है, डैमेज हो जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो कोई भी surface, स्लाइडिंग surface है, जैसे कि मैं अभी पिस्टन का एग्जांपल दिया फ्रेंड्स आपको, तो पिस्टन भी ऐसा ही, पहले तो उसका स्पॉट हाई रहता है, तो धीरे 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 पिस्टन क्या होता है ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते होके वाल का जो बोर का जो वाल है उस वाल में क्या होता है, जो हाई स्पॉट तो धीरे धीरे गायब हो जाता है या तो वेयर आउट होता है। तो उसके बाद क्या होता है, वो पूरा फ्रिक्शन लेस हो जाता है और ऊपर ऑयल आ जाता है, और ऑयल आने के बाद क्या होता है, धुआँ निकलता है। वो बात की बात है, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एवरेज लाइन कैसे होता है फ्रेंड, जो आर ए वैल्यू हम मेजर करेंगे एवरेज लाइन से। तो देखिए ये जो surface मानिए एक surface है, तो ये वेब जैसा क्रिएट हुआ है, ठीक है। तो ये हाई सुपरइम्पोज है, ये तो हमारा हम क्या बोलेंगे इसको, वेवीनेस बोलेंगे, जो ऊपर ऊपर गया है, ठीक है। और ये हाई स्पॉट से ये नीचे मान लीजिए यहाँ पे लो है, ठीक है। यहाँ पे आई थिंक क्रेस्ट कहते हैं, क्रेस्ट, ठीक है। तो ये दोनों के बीच में एक लाइन क्रिएट किया है, बीच में एवरेज किया है, तो इसको हम बोलेंगे एवरेज लाइन या तो सेंटर लाइन एवरेज फ्रेंड, ठीक है। तो इसको हम मेजरमेंट कैसे करते हैं देखिए, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आर ए वैल्यू कैसे हम लेंगे ना, देखिए ये हमारा क्या है ना, ऊपर हमारा एवरेज लाइन है फ्रेंड्स, और नीचे हमारा क्या है एक बॉटमिंग लाइन है, ठीक है, जो बॉटम है, जो आर ए लाइन भी हम बोल सकते हैं बॉटम में, ठीक है। और ऊपर हमारा क्या है एवरेज लाइन। तो ये जो average line in uploaded profile है, इस जो प्रोफाइल के ऊपर जो हमारा ये लाइन क्रिएट हुआ है और इसके नीचे जो ये हमारा आर ए लाइन है, तो ये दोनों में दोनों का जो डिस्टेंस है फ्रेंड, उसको वहीं पे हम जो वैल्यू लेंगे उसको हम बोलेंगे आर ए वैल्यू, ठीक है फ्रेंड्स। तो the distance between two lines in the R A value of the surface हम बोल सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज का क्लास इतना ही, ये जो surface टेक्सचर का और भी surface टेक्सचर का और एक क्लास या तो दो क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड ऐसा क्लास अपलोड होते रहेगा हर, और आप, आपका अगर जब एग्जाम होगा तो मैं एग्जाम रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी डिस्कशन कराऊंगा, उसके साथ साथ जो हमारा टेक्निकल का क्वेश्चन है, ITI, fitter trade, machinist, Turner तीनों के लिए काम आ जाएगा, और as well as diploma mechanical, ठीक है। तो मेरा टारगेट है आप लोग कैसे भी करके आपका एग्जाम क्रैक करो। और फ्रेंड्स जो लोग भी मेरा वीडियो देख रहे हो फ्रेंड्स, प्लीज सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को, और ताकि मैं मेरा चैनल अगर जितना ग्रो होगा तो मुझे भी वीडियो बनाने का, क्लास बनाने का और भी जो इंटरेस्ट ज़्यादा होगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.